नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों बात करने वाले हैं upsssc के VDO RE EXAM को लेकर, और जो मैंने आपको बिल्कुल कल खबर दी थी वो बिल्कुल सही साबित हुई है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती को लेकर कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ जो बिल्कुल आयोग के अंदर चल रही हो सबसे पहले आपको मिल जाए। दोस्तों कल मैंने एक खबर दी थी आपको, ये आप देख सकते हैं, ये मेरी कल की वीडियो है 22 मार्च, और इस वीडियो में आपको मैंने ये बताया था कि upsssc के अंदर VDO RE EXAM को कराने के लिए कार्यवाही शुरू हो चुकी है और बहुत जल्द इस पर upsssc एक मीटिंग करके और इसकी एग्जाम डेट की घोषणा कर देगा। ठीक है, और दोस्तों इस खबर का प्रमाण आपको मैं देने वाला हूं, और जो बिल्कुल कल आयोग के अंदर खबर चल रही थी बिल्कुल आज समाचार पत्रों में वही खबर छपी है। आप मेरी खबर का प्रमाण देख सकते हैं। दोस्तों ये है आज का न्यूज़पेपर और इसमें लिखा है, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम पंचायत अधिकारी व पर्यवेक्षक के पदों की परीक्षा निरस्त हुई थी और इसको पुनः कराने जा रहा है शासन से, उसे जल्द ही इसके लिए हरी झंडी मिलने की संभावना है। अनुमति मिलते ही परीक्षा कार्यक्रम जारी कर दिया जाएगा। इन पदों के लिए करीब 14 लाख लोगों ने आवेदन कर रखा है और अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने वर्ष 18 में आपके ग्राम पंचायत अधिकारी यानी कि वीपीओ के इतने पद हैं और वीडीओ के इतने हैं और आपके समाज कल्याण पर्यवेक्षक के 64 पदों समेत कुल उन्नीस सौ तिरपन पदों के लिए आवेदन मांगा गया था और दिसंबर 18 में परीक्षा हुई थी और अगस्त 19 में इसका परिणाम भी जारी कर दिया गया था। और परीक्षा परिणाम जारी होने के साथ ही इसमें धांधली की शिकायतें आईं और राज्य सरकार ने मार्च 2020 में पूरे मामले की जांच के लिए एसआईटी गठित कर दी और एसआईटी द्वारा धांधली की पुष्टि के बाद इसे रद्द कर दिया गया है और कोरोना काल के चलते उस समय इस पर कोई फैसला नहीं हो सका। तो भैया इस बात से एकदम साफ बात जाहिर हो जाती है कि वीडियो वाले जितने भी छात्र हैं अब वो बिल्कुल तैयार रहें, कमर कस लें। upsssc के अंदर जो है आपके एग्जाम को कराने के लिए कार्यवाही शुरू हो चुकी है और इस खबर का प्रमाण आपको मिल चुका है जो मैंने खबर आपको वीडियो भर्ती पर दी थी। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया आज का वीडियो। और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।